चार दिन हो गए हैं कांतारा मूवी को देखकर यह मूवी दमाग से जाई नहीं रही है अपनी बेटी के साथ मैंने यह मूवी देखने किया था हूँ अम भाई बहन, माई वाइफ और मुझे लगा कुछ क्योंकि उसमें कुछ ऐसे सीन्स थे जो मुझे लगा गौरा चौंक जाएगी, हिचक जाएगी या डर जाएगी विकेज जो देविक नरत्य है उस मूवी में वो थोड़े से अग्रेसिव हैं तो लेकिन गौरा ने सामने से मुझे मेरे कुछ कहने से पहले गौरा ने मुझे पूचा कि यह भगवान भगवान है क्या भगवान डांस कर रहे हैं तो क्योंकि लोग हाथ जोड रहे थे मूवी में उन्हें देखकर फूल फेक रहे थे उनके प्रती तो बहुत अरसे के बाद एक ऐसी मूवी आई है जिसने हमारे धर्म, हमारे कल्चर को इतना ब्यूटफुली रेप्रेजेंट किया है कि आपके वो दुमाग से जाही नहीं रहे है पीपल आर तो कि अबाट इट नोट जिस इन इंडिया पीपल आर तोकिंग अबाट अक्रॉस दू ग्लोब लोकों के रियाक्शिंज यूएस, जपान, चाइना, पाकिस्तान यूटुब में इतने सारे वीडियोस है मैं कोई मूवी क्रिटिक तो नहीं हूँ I'm not a movie fan पट ऐसी मूवी मैं छोड़ता नहीं इस मूवी को देखने के बाद मुझे मेरी बचपन के दिन याद आए जब मैं अपने स्कूल डेज में अपनी ट्यूशन टीचर के पास जाय करता था उनका मंदिर हुआ करता था मुकामबिका देवी और उस मुकामबिका देवी मंदिर में मुझे आज भी यादे उन्हें हम धर्मणना कहते थे उनका नाम था धर्मींद्र लेकिन उन्हें हम अणना कहते थे साउत इंडियन थे तो धर्मणना कहते थे हम उन्हें और एक थे यादो अणना तो जब भी वो पूजा किया करते थे शुक्रवार के दिन अक्सर होता था कि जब वो पूजा कर रहे हैं तो उनमें शायद देवी आती थी और उस वक्त तो हमें समझ में नहीं आता था बहुत डर लगता था हमें वो चीज देखकर क्योंकि साउथ इंडिया में ये प्रथा रही है कि मंदिर की सजावट डेवी देवताओं की सजावट अब प्रतिम होती है मतलब कोई उसमें आपको लगता है कि एक सजाने वाले ने अपनी आत्मान दे डाल दी है देव और प्रतिमा इतनी सुन्दर लगती है और एक अलग प्रकार का वाइब होता है एक अलग प्रकार की शक्ती होती है वहाँ पर तो हर शुक्रवार जब वो कारेक्रम होता था तो बहुत लोग अलग अलग जगह से अपनी समस्याएं लेकर आते थे और उन्हें एक अलग प्रकार का एक लंबा सा फूल हुआ करता था मैं भी I think South Indian समझ पाएंगे वो देते थे और चड़ना में दिया जाता था प्रसाद दिया जाता था काफी लोग संतुष्ट होते थे उसे देने के बाद क्या होता था मुझे ये तो पता नहीं लेकिन उसे उस प्रसाद को ग्रहन करने के बाद जिसकी समस्या है वो आदमी संतुष्ट जरूर हो जाता था इतना मैंने नोटिस किये तो इस मूवी को देखने के बाद वो एक फ्लैश बैक सा आया मेरे दिमाग में की बच्पन में मैं जहां ट्यूशन जाया करता था वहाँ पर कुछ ऐसी चीज़े तो मेरे आखों से वो प्रत्यक्ष देखी है हर फ्राइडे को हम जल्दी छूट जाया करते थे हमें मंदिर के आरती में उपस्तित होने के लिए जल्दी छोड़ दिया जाता था और हम बड़े एक्साइटेड होते थे प्रसाद खाने गले, साउथ इंडियन प्रसाद तो अब मैं आगरह करता हूँ सभी से की अगर इस देश के कल्चुर के बारे में जानना है इस देश के गाउं में देवी देवताओं के बारे में जानना है ये तो छोटी सी जलक है यार इससे तो बहुत, I mean I'm sure हम हम सब के गाउं में कुछ न कुछ ऐसा जरूर है जो इस मूवी को देखने के बाद हम कनेक कर सकते हैं, हमारे ग्राम देवता हमारे कुल देवता तो हम सभी को ये मूवी देखनी चाहे है और I mean best यार I'm speechless I'm speechless मूश देखनी च्छोरी की जास्ट्री जास्ट्री चाहे है